फाइनली दोस्तों मैंने एक फ्रेंड का Facebook stars monetization में जो पे आउट सेटिंग में loading problem हो रहा था उस समस्या को सॉल्व कर दिया दोस्तों। एक फ्रेंड है मेरा निवास करके जो बिहार से रहते हैं, इनके Facebook में क्या हो रहा था कि स्टार्स मोनेटाइजेशन में ये जैसे ही अपना डिटेल डाल के first name, last name, date of birth और कंट्री सेलेक्ट करके नेक्स्ट कर रहे थे तो इनका यहाँ पे आगे नहीं जा रहा था, next page नहीं आ रहा था, loading का इशू आ रहा था, यानी कि गोल गोल घूम रहा था। तो इस समस्या को मैंने सॉल्व कर दिया दोस्तों। तो सबसे पहले दोस्तों मैं निवास जी का धन्यवाद करना चाहता हूं जिन्होंने अपना Facebook का आईडी और पासवर्ड मुझसे शेयर किया दोस्तों, मुझ पर ट्रस्ट करके, तो मैंने इनका जो प्रॉब्लम है दोस्तों वो सॉल्व कर दिया। तो यदि आपके Facebook में भी Facebook stars monetization में loading का प्रॉब्लम आ रहा है दोस्तों तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए, मैं इसे प्रॉब्लम को सॉल्व करने का आपको प्रोसेस बताता हूँ। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है दोस्तों, यदि आप स्टेप बाय स्टेप करेंगे तो आपका भी हंड्रेड परसेंट ये जो प्रॉब्लम आ रहा है दोस्तों ये सॉल्व हो जाएगा। लेकिन दोस्तों इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपके पास कंप्यूटर या लैपटॉप होना चाहिए। मोबाइल से क्या है कि नहीं होता है, कभी-कभी हो जाता है कभी-कभी नहीं होता। हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं लूंगा कि मोबाइल से हो जाएगा, लेकिन हंड्रेड एंड टेन परसेंट गारंटी लूंगा कि कंप्यूटर या लैपटॉप से हो ही जाएगा। तो देखिए प्रोसेस क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। तो आपको करना क्या है दोस्तों, अपने क्रोम ब्राउजर को आपको ओपन कर लेना है, ठीक है, खोल लेना है क्रोम ब्राउजर को। क्रोम ब्राउजर खोलने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे गूगल में टाइप करना है मेटा फॉर क्रिएटर, ना कि आपको यहाँ पे Facebook टाइप करना है, आपको टाइप करना है मेटा फॉर क्रिएटर। उसके बाद यहाँ पे बहुत सारा लिंक आएगा, तो आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे आपको इस वाले लिंक पे क्लिक करना है, ठीक है, इस वाले लिंक पे मोनेटाइजेशन टूल्स एप्लीकेशन, इस वाले लिंक पे क्लिक करना है, ना कि पहले वाले लिंक पे और इस पे तीसरे वाले बोनसेस पे, ठीक है। आपको इस वाले लिंक पे क्लिक करना है, मोनेटाइजेशन टूल्स एप्लीकेशन, इस लिंक पे आपको करना क्या है दोस्तों, क्लिक कर देना है। तो मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे कुछ प्रोसेस लेगा, उसके बाद कुछ इस तरह खुलेगा, एकदम नया जैसा आपको लगेगा कि क्या खुल गया यहाँ पे, देखिए एकदम नया जैसा लगेगा, ठीक है, अजीब जैसा लगेगा आपको। तो आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे कोने पे आपको यहाँ पे साइन इन लिखा हुआ मिलेगा, यहाँ पे इस लोगो के जगह में आपको यहाँ पे साइन इन लिखा हुआ मिलेगा। तो यहाँ पे आपको अपने Facebook का Facebook का आईडी और पासवर्ड डाल के आपको लॉगिन कर लेना है, ठीक है। आप अपने Facebook का आईडी और पासवर्ड डालिए और लॉगिन हो जाइए। तो मैंने यहाँ पहले से कर रखा है दोस्तों, लॉगिन जैसे ही आप करेंगे तो इसी तरह दिखाएगा, कुछ चेंजेज आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा, एकदम सेम टू सेम ऐसा ही दिखाएगा। तो आपको करना क्या है दोस्तों, स्क्रॉल करके नीचे आना, नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा इस तरह, ठीक है। आपका जैसे कि प्रोफाइल रहेगा तो ओनली एक दिखाएगा, और यदि आपके प्रोफाइल से आपका पेज भी बना हुआ रहेगा तो वो सारा दिखाएगा यहाँ पे, यानी कि आपका प्रोफाइल भी दिखाएगा और प्रोफाइल से जितना पेज आपने बनाया हुआ रहेगा सारा यहाँ पे शो कर देगा।
तो आपको किसमें क्लिक करना, तो आपको उसमें क्लिक करना है जिसमें आपका Facebook का स्टार्स मोनेटाइजेशन इनेबल हो गया है, loading का प्रॉब्लम आ रहा है। यदि आपका पेज में आ रहा है तो आप पेज में क्लिक कीजिए, और नहीं तो प्रोफाइल में आ रहा है तो आप प्रोफाइल में क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे दो ऑप्शन दिखाएगा, स्टार्स दिखाएगा और यहाँ पे ब्रांडेड कंटेंट दिखाएगा। तो आपको स्टार्स में क्लिक नहीं करना है, स्टार्स में क्लिक नहीं कर दीजिएगा, ठीक है। आपको इसमें क्लिक करना है ब्रांडेड कंटेंट नीचे वाले में, ये ऊपर नीचे दिखा सकता है, आपको ब्रांडेड कंटेंट में ही क्लिक करना है। तो यहाँ पे व्यू टूल्स में क्लिक करना, ब्रांडेड कंटेंट में यहाँ पे देखेंगे व्यू टूल्स लिखा हुआ है, तो आपको व्यू टूल्स में करना क्या है दोस्तों, क्लिक कर देना। उसके बाद वेट करना है खुलने का। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ इस तरह दिखाएगा, कुछ नहीं दिखाएगा, एकदम ब्लैंक दिखाएगा, एकदम यहाँ पे देखिए कुछ नहीं दिखा रहा। तो आपको यहाँ पे कोने पे हेल्प का ऑप्शन मिलेगा दोस्तों। तो यहाँ पे कोने पे आपको हेल्प में करना क्या है दोस्तों, क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा स्विच टू क्रिएटर स्टूडियो। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, स्विच टू क्रिएटर स्टूडियो में क्लिक कर देना है। तो ये चला जाएगा आपका क्रिएटर स्टूडियो में। आपको यहाँ पे स्विच बैक जो लिखा हुआ है यहाँ पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से नीचे से स्किप कर देना है। तो आपका जो ये प्रोफेशनल मोड है ये चला जाएगा क्रिएटर स्टूडियो में, यानी कि पुराना वाला में, ओल्ड वर्जन में चला जाएगा। नया वाला में प्रॉब्लम हो रहा था, अब मेरा जो इंटरफेस है दोस्तों वो कुछ इस तरह दिखा रहा है, देखिए। तो जैसा ही आपका क्रिएटर स्टूडियो में स्विच होगा दोस्तों कुछ इस तरह आपको देखने के लिए मिलेगा। जिस तरह यहाँ पे मेरा दिखा रहा है एकदम सेम इसी तरह आपको भी देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। सेम इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा। तो आपको करना क्या है कि यहाँ पे लेफ्ट साइड में यहाँ पे दिखाते हैं, यहाँ पे मोनेटाइजेशन आपको मिलेगा। देखिए यहाँ पे ऊपर में है मोनेटाइजेशन। तो आपको करना क्या है दोस्तों, आपको यहाँ पे देखना है कि यहाँ पे स्टार आपका दिखा रहा है कि नहीं। देखिए यहाँ पे दिखा रहा है, तो आपको गेट स्टार्टेड में कर देना है क्लिक। उसके बाद कुछ इस तरह दिखाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ से इसको कर देना है नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ इस तरह देखने के लिए मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन जो है यहाँ पे इसने पहले से एक्सेप्ट कर रखा है, इसलिए completed दिखा रहा है। यहाँ पे वेरीफाई और डिटेल यहाँ पे आ, यहाँ पे ये वेरीफाई करने के लिए बोल रहा है, यानी कि ये ग्रीन नहीं है। तो सबसे पहले वेरीफाई और डिटेल को करना क्या पड़ेगा, ग्रीन करना पड़ेगा। उसके लिए करना क्या पड़ेगा कि वेरीफाई डिटेल में हमको क्लिक करना पड़ेगा। तो सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ पे एक बार completed में क्लिक करके चेक करते हैं कि टर्म्स एंड कंडीशन यहाँ पे सही से अप्लाई है या नहीं। चलिए ठीक है, एग्री कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे वेरीफाई योर डिटेल में यहाँ पे क्लिक करते हैं, वेरीफाई डिटेल में। उसके बाद यहाँ पे चेक करते हैं, देखिए ऊपर में बोल रहा है कि सेटअप ऑफ पेमेंट अकाउंट, यानी यहाँ से हम नेक्स्ट कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सेटअप वाला ऑप्शन आ गया। तो यहाँ पे आपको भरना है first name, surname, date of birth और कंट्री।
तो दोस्तों यदि आपको ये भरने के लिए पता है, यहाँ पे देखिए लोडिंग का इशू नहीं आया, अभी नहीं आएगा, जैसे ही नेक्स्ट करेंगे। तो दोस्तों यदि आपको पता है कि यहाँ पे पे आउट का सेटअप कैसे किया जाता है तो ठीक है, नहीं पता है तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों मैंने इस वीडियो में एकदम डिटेल पूर्वक बताया है कि पे आउट का सेटअप कैसे किया जाता है। इस वीडियो में भी बताऊंगा लेकिन जल्दी जल्दी बताऊंगा। यदि आप डिटेल में एकदम देखना चाहते हैं तो आप मेरे इस वीडियो को देख लीजिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जल्दी से पहले first name, surname, date of birth और कंट्री फिल कर लेता हूँ, उसके बाद आपको बताता हूँ। तो दोस्तों मैं यहाँ से कंट्री सेलेक्ट करता हूँ इंडिया। देखिए यहाँ पे next page में मुझे ऑटोमेटिक ले गया। देखिए कोई भी यहाँ पे लोडिंग का इशू जो है वो नहीं आया। और यहाँ पे बोल रहा है कि कंट्री और बिजनेस टाइप, तो कंट्री में इंडिया है और यहाँ पे मैं बिजनेस टाइप में इंडिविजुअल कर देता हूँ। आपको भी इंडिविजुअल करना है, उसके बाद नेक्स्ट करना है। देखिए कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रहा है, एकदम फटाफट हो जा रहा है। देखिए कोई भी लोडिंग का इशू यहाँ पे नहीं आ रहा। उसके बाद यहाँ पे भरने के लिए बोला जा रहा है, तो यहाँ पे बोला जा रहा है फर्स्ट नेम यहाँ पे दिखा दिया, उसके बाद यहाँ पे सरनेम भी आ गया, डेट ऑफ बर्थ भी आ गया जो मैंने पहले फिल कर रखा था। मैं यहाँ पे थोड़ा सा ब्लर कर देता हूँ दोस्तों सिक्योरिटी पर्पस के लिए, मैं नहीं चाहता हूँ कि उनका इंफॉर्मेशन किसी और के पास चला जाए, ठीक है। तो यहाँ पे सारा चीज़ जो है वो मैं पहले भर लेता हूँ, उसके बाद आपको बताता हूँ। कुछ नहीं है, यहाँ पे एड्रेस है, टाउन है, स्टेट है, पिन कोड है, सारा चीज़ आप भर लेंगे। यदि आपको कोई कन्फ्यूजन हो रहा है तो आप मेरा उस वीडियो को देख लीजिए। तो मैं यहाँ पे जल्दी से पहले फिल कर लेता हूँ क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा, ठीक है। फिल कर लेता हूँ, उसके बाद आपको बताता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे सारा चीज़ फिल कर लिया दोस्तों। नेम हो गया, डेट ऑफ बर्थ हो गया, एड्रेस हो गया, मोबाइल नंबर हो गया, उसके बाद ईमेल आईडी हो गया। ईमेल आईडी आपको जरूर डालना है। उसके बाद यहाँ पे जो लिखा हुआ है टैक्स में, यानी कि टी आई एन, यहाँ पे आपको अपने पेन नंबर को डालना है, ठीक है। पेन नंबर को यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद नीचे जो टर्म्स एंड कंडीशन लिखा हुआ है इसको यहाँ से टिक करके नेक्स्ट कर देना है। तो मैं जल्दी से यहाँ पे पेन नंबर डाल के टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करके नेक्स्ट कर देता हूँ। तो मेरा यहाँ पे पेन नंबर इंटर हो गया दोस्तों। तो पेन नंबर इंटर करने के बाद आपको करना क्या है, इस बॉक्स में चेक कर देना है। उसके बाद सारा चीज़ एक बार आपको अच्छे से चेक कर लेना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है, तो नया पेज में ले जाएगा। देखिए यहाँ पे नया पेज में ले आया, कोई भी लोडिंग का इशू नहीं आया। उसके बाद बोल रहा है कि बैंक अकाउंट को यहाँ पे ऐड करने के लिए, इसे आप जो है बाद में भी ऐड कर सकते हैं और सबसे बेटर है कि आप बाद में ऐड करें, आप ऐड अभी ना करें। यदि आप करना चाहते हैं तो आप अभी भी ऐड कर सकते हैं मैनुअली लिंक बैंक अकाउंट पे क्लिक करके। तो यहाँ पे आपको बैंक का डिटेल मांगा जाएगा, यानी कंट्री हो गया, account holder name, swift code और अकाउंट नंबर मांगा जाएगा, ठीक है। तो इसे आप बाद में ही भरें तो ही ठीक है। तो मैं यहाँ पे करता हूँ, नीचे इसको स्क्रॉल और नेक्स्ट कर देता हूँ। तो दोस्तों मैं अभी पेमेंट का जो डिटेल है वो नहीं डालूंगा, ऐड लेटर कर देता हूँ, मैं बाद में डालूंगा, तो आप भी बाद में डालिए तो अच्छा रहेगा। पहले अर्निंग तो कर लीजिए। उसके बाद देखिए यहाँ पे कुछ इस तरह ऑप्शन आ रहा है सेटअप पेमेंट अकाउंट। तो आपको करना क्या है, डन पे क्लिक करके डन कर देना है।
उसके बाद देखिए कुछ इस तरह दिखा रहा, बोल रहा है कि your payment account is connected, यानी कनेक्ट हो गया। उसके बाद डन पे क्लिक करके इसको डन कर देते हैं। तो देखिए यहाँ पे दोनों ग्रीन हो गया, पहले एक ग्रीन था, अब यहाँ पे दोनों ग्रीन हो गया। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, सबमिट फॉर रिव्यू पे आपको करना क्या है, क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे कुछ इस तरह ऑप्शन आया है, thanks for submitting your application to start earning money with stars, यानी दोस्तों आप जो हैं अब स्टार्स के थ्रू से अर्निंग कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ नीचे से ओके पे क्लिक करके ओके कर दीजिए जब आपका पूरा कंप्लीट हो जाए। उसके बाद यहाँ पे कुछ नया पेज खुलेगा, देखिए इस तरह खुल रहा है, यानी कि स्टार्स का जो सेटअप था दोस्तों वो मेरा पूरा कंप्लीट हो गया। देखिए loading का कोई भी प्रॉब्लम नहीं आया। तो मैं यहाँ पे जाके दिखाता हूँ मोनेटाइजेशन में, यहाँ पे मोनेटाइजेशन में क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पे पे आउट सेटिंग में जाते हैं। उसके बाद आपको दिखाते हैं कि सेटअप कंप्लीट है या नहीं है। देखिए यहाँ पे हो गया, सारा डिटेल यहाँ पे दिखा देगा जो भी आपने फिल किया हुआ रहेगा। आप यदि चाहें तो अपडेट इसे कर सकते हैं, यदि किसी चीज़ में कोई भी गलती रहेगा, त्रुटि रहेगा स्पेलिंग वगैरह में, तो आप चाहें तो इसे एडिट कर सकते हैं। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि एडिट कैसे करना। आप यहाँ से चेक कर लीजिए कि कोई भी यहाँ पे स्पेलिंग वगैरह मिस्टेक तो नहीं है। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि यदि आप एडिट करना चाहते हैं तो कैसे एडिट कर सकते हैं। तो इसी तरह दोस्तों आप है सो अपने Facebook stars monetization का पे आउट सेटिंग कर सकते हैं, कोई भी loading का इशू नहीं आएगा। और दोस्तों आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूं कि मेरा यूट्यूब पे एक और चैनल है Umesh Helping Hand के नाम से, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मुझे उस चैनल पे जाके थोड़ा सपोर्ट करें दोस्तों। मैं उस चैनल पे ज़रूरतमंद लोगों की मदद करता हूं, वैसे लोग जो घर से निकाले गए हैं, सताए गए हैं, जिनकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है, वैसे लोगों को खोज खोज कर उनकी मदद करता हूं दोस्तों। तो थोड़ा सा आप मुझे उस चैनल पे सपोर्ट करें दोस्तों। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।